आपने जेमनी चारवादा थी रहा जोता था एवा अपना युवा दिलोना रदै सम्राठ गई कालेज जेमनो निर्वान दी नतो अधि वसी दली समानिय मनस जेमने मातरिके शिवगारता था एवा सर्गस्त इंदिरा गांधीजी ना पोत्र जेमनो लोखन्दी वनोवड अतो पन रदै पूमान तो एवा अपना माँ सम्राठ इंदिराजी ना पोत्र मन्य रावल गांधीजी नो आ सुर्य पुत्री तापी नदी ना खोड़ा मां मांधीजी ना तमाम लोगों वती हुँ हाधिक स्वाधत करूचू अपना रावा एवा मान्य अहमदवाय प्रदेंश साहेब मान्य भरतबह सुलंकी शाहेब अपना दक्षिन गुजरापना नेता मुरब्वी डोक्टर सुसरवाई चोधनी शाहेब CLP लीडर महांसीर अठवा साहेब सक्तिसी गोहिल साहेब मान्य अजुन भाई मोटोणिय साहेब दक्षिन गुजरापनी ये तमाम बेठकोनी जाबदारी शेएवा अमारा वडियलेने मोटा भाई वा मान्य अस्वर्दन भाई PCC से महामंद्रेवा लाजी भाई ये तमामनों हो आप सववती खुब लागणी भीनों स्वागत करूशू अने आप सवव जेने इंतजार करताता है आपनी इंतजार पूरी थाईशे अस्तु धन्यवाद आप मानिशी राउल भाई जी का स्वागत करेंगे फूर्द माला के साथ जिग्मेश्या जी बेमजिंग भाई चोदरी जी इकबाल भाई करोडिया जी सरसुती बेंग जी और शंकर भाई चोदरी जी ग्रीश भाई और नीरु बेंजोगी जी जलदी ते आजाए अनन्द भाई जी आप स्वागत करेंगे मानवी की धर्ति पर मानवी राउल जी के जी आदेकार आज सभी देशो आज आज भी अज़ी आज भी कोंगे राहूल गांदी राहूल गांदी राहूल गांदी इसके बाद मैं बुलाना चाहूंगा कंदर चोजरी जी को वो आकर समिर्टी ची बेट करें एंकित पटें जीमी गामित यूज कॉंग्रेस से शी धिरु भाई चोजरी वो भी यूज कॉंग्रेस मानवी के अदेक्शन वो आकर आदिवासी इसके बैल गारी और इसके बाद आदिवासी इस्दे समराट बिस्ता मुंडा जी का चित्र के लाउंजी को समान में देंगे जीमी गामित तो शीधिल अंकित तोंगे कोंगे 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 हालो मार्मी नगर रपत तालुका ने नगर ना रपत समस्तना जी आगेवानोंचे के लाहुर जीनू सापने कि अल्ला की स्वागत करते हैं, तो रत्म समाथ में आगे उनने निन दी करें, इसके दिवर आओं इनने स्वागत करें. जक्तिसी ने हो पे रहो बापु अवे तामने आगडवा घर्टा हूं आप्रा समा नेता अर्चुन भाई मुढवाड़या सहीब ने मिनें दी करें, के तेवा प्रसम्याल में पोतां प्रवादें करें, अर्चुन भाई. आपना सौना लाड़िला अने समग्रदेशनी आसा जम्ना उपच्वे एवा आपना राश्री उपाध्यक्स, आदरनी राहुल जी, आदरनी वरत भाई, आदरनी एमत भाई, आदरनी अशोग जी, आदरनी शिदाज भाई, दोक्टर तुर्शार भाई, शक्ति सिंजी आपना सौना लाड़िला जारसभ्य बै आनन्द भाई अने बद्दाच कॉंग्रेशना वणी श्ठागेवांग, उपस बिद बदाच माताओं बेहनों और युवान साथ मेंगों नाहुन जी, आपना बद्दारी बच्चा आए बाच है, मारे विसेश वाद आपने लथी करें, परन्तु चला बे दस्काउत बार्दी जन्ता पार्टी, अने ने आगेवांग, जे ने देशना आजाजी संज्राम में लडाईने इंदर हिस्सों न थी तो, जे ने बलिदा न थी आपा, अने आजाजी पछिया देश में घड़तर ने अंदर पाण, इमने कुल भाड़ो न थी आपो, ये आपने बारं बार प्रश्चर पूछे चे, कि तम्हें बदाए साइट वरस्मा कॉंग्रेसे सुखे हो, गरश्चा चान नारोपों मुखे चे, पड़े बदा प्रश्चा चान ने चान थी अंदर शत्तावन वरस्मा की, त्रेवीच अंदर सी अंदरllesünden देशंगा, इटेश्चै, कि तमाम प्रादमिक श्ब्राओं कॉंग्रेसे पड़ा, एक पर नवी प्रादमिक शॉड़ा वाजय पर आदिने मुखे, तमाम ग्रांटल मुखेथ त कोंग्रेस बदाता, तमाम कोलेज और तमाम मौटी इनिवर्शीट और मांदीद मी कोलेज ओ, क्याम्दावादी कोलेज, यह बदीद कोलेज कोग्रेस नाराज मांदीद तमाम उनिवर्शीट यौ, गुज्राप युनिवर्षिति, जखशेट गुज्राप, उत्तर गुज्राप, स्वबराप, सत्रिक अधरिकल्चर, आयोग्रेजिक बद दिज उनिवर्षितियों कोगरेसे बना ले बाज़पे बना भी खरी पड़ पारूल युनिवर्षिती बना ले सोमन्दी प्यों नहीं चुपी बनाली। जे मा आपजोन आप करोडो रूपया खाता अन्य आपणी दिकरियों अना सोचभता। तमाम बंदरों गुजराथ की अंदर आवेला के तमाम बंदरों कॉंगरेसिग बनाएब। तमाम एर्पोर्ट कोग्रेस से बनाएबा। वाजब पे एक एर्पोर्ट नो मुख्यमंत्री मोदी आता त्यार खात मुरत केरूं। दोलेरा इंटरनेशनल एर्पोर्ट नो। बेहजार तेर माँ अरे त्या एकली मदी फ्लाइट आवेशे हैं। के कॉंजेशन दुठर요オज। acáe price मुख्यमंति नुठी सकती नथी। गुजरात ने अंदर जहितनीろ जाकन यडीशी छे, इंडस्याल से तुमाम निस्टिइल एस्टेट ए रॉता है, के वापी ने अस्या ने, सौथ निमोटामामोटी इंडस्याल से वोई। अंकलेश्वार नी тебя नंबर नी इंडोष्ट्रियले States है कि बिजी बधी इडोष्ट्रियले सिपो बद कॉंव इंडोष्ट्री रच्माय के बदाद कॉंअअग्रेशट्रेए बदाज स्टेश ट्राश्पॉट्र ना बस देपऊ! सर्विली इंडेपा नग्रेश है बदाद आपने गांधी नजमी जमीन बेच वानु काम कोुड़। तमाम सिवील उस्पीटलों तमाम कोंग्रेस से बना दो। तमाम मेडिकल कोलेज कोंग्रेस से बना दो। राहुन जी आएवाच आजए हैं। आपना बजा माते मंद्रेगा योजना सोधीवस्ती रोजगारी नोफ क आपना बजा माते राइट टू फुरेस्ट एट राहुन जी, सोन्या जी आने डॉक्टर ममोर जी लायाँ। खेडाते नी जमीन लोग काईदो सुर्थालिस नी अंदर आपने बजाने जमीन लग माली को बनाएबा होई तो कोंग्रेस से बनाएबाँ। एमा क्रूओ करवा लोन कोंग्रेस अपी, यहाँ विजाणीना कनेक्शनों कोंग्रेस है पा, बीयार नो कोंग्रेस है पा, अरे वे पांदले कोंग्रेस है पिरा, भाजग आवा पची जूम्ला हो आपा, पंदर लाग आपी जेसूं, खेडू तो नियाना ठेकाना भाव डोट गड़ा के शू एक करोड जार्वाचे नोकरी आपचू बजो आतू एपड़ नहीं दोफाचू एटले आ लोपोना एकज बात्तो विकास्त पेरोचे अने एट भार्ती जन्ता पार्टी ना आगेवानों जेने साइकल ने पंचर खरवाणा पैसा नोता आप फोर विल राइवान एनू कारणे चे सौथी बजा मावत्ता ने प्रिस्टाचा रहने चे त्यारे बारे आप सवने मिननती करदीशें खास करें ने युवान मित्रो ने के बद्दाज आवक्ते परिभत्रनी हवा बदीश के चालिस है एनू जंडो तमे बद्दाज रिवान मित्रो आत्मा लाई राहुल जीनो शंदेशो गरे गए शेरिये शेरिये अने गलिये गलिये आप जो एबी विननती साते आप सवनों आभाद जैविन जैवाद अबार अजुन भाई हवे अपना लोग लाडी ला निर्ता अने गुजात पदेश कॉंग्रेस समिती ना प्रमुक्सी मानियसी बद्द भाई ने उन जंदी करी के लो पोता में प्रवाजन दरे मानियसी बद्द भाई सोरी पहले आप सब्द भाई के अनर्जी आपने को महा सची हुए है सीसी दो सब्द भाई बात करें हमारे अखिल बार दे कॉंवेश्ट अमेडिक उपाई रेक्स हमारे बहुत मैगों गेता आदर में राउल गांदी भी एमादाई पटेटा पजिल कॉंवेश्ट अमेडिक प्रमग बार्गवाई स्वनेदी जी मोंचिक भाई राथवा जी निता पतिबाक्ष पूर अध्यक्ष अर्जु मोडवाने जी चिदापरे जी सक्ति दिल गोएं जी तुजाच्वादी जी वात्तमाम उपत्ति नमारे अवानों भाई और भाईनों मोडवान चाहती हूं। लावल जी का इन दोरा स्वराष्ट पुरा हूँ, मद्धी घुजाद में गए, अब आपके लेक्षिन घुजाद में आए हैं। मैं सुबह से देख रहा हूँ, जिसके गारते आप सभी दोगे बढ़्जे में हैं। उशी रूप में आज राष्टे भर जिनों चाख्वा उमंग थी, उन्जी पती प्यार दिखाया गया, उन्चे हम सब बहुत अभिभूत हैं, बहुत खुश हैं। वह में दिख रहा हूँ, आप लोग किस रूप बैठे में हैं। तो आपके समेल रहा है, तेली हो गई, उसके लिए मापी चाहता है। पर्दू रहो जी हम सब लोग आवन करना हैं आपके मिश्में। जो हलात से घुजन हैं आप लोग, बाई साथे या मसाचन नहीं हैं। जो देवादे की हैं। चानी के, बिजनी के, सित्चा के, स्वार्थ के, सरभों के। बड़े-बड़े बाते की गई, दूग लगेंगी। बिजनी प्रवर्वार इन फेहर रही हैं। नौजवान को लॉपरेरिया मिलती है। चारवाद इसका देख्षी आती है। और इसी कान से इस बार लोगनमन बनाया है। हमें कैसे गुजात में चर्गा बननी कॉंगर्ष की। एक सी आवाज सक्षी निकल रही है। कि लोग बोलते नहीं हैं। हमें लगता कि अंडर करण चलता है। लोग समझ गये हैं कि बोलते कोई फाइदे नहीं है। जूट के सामें को बोले जाएं। शत के सामें लोग बोलते हैं। इसलिए मैं आप रावार करना चाहूँगा। एक बार आप लोग बाइस साल के बात में अगर आप गजस के सरकार को नौजवान जो तीस साल का है, प्वेटीस साल का है। तो मीड़े वाले में पूछते हैं कि यह देखाई नहीं कोईश का सासर होता कैसे है। मैं इस पीडियो मालूम नहीं है। तो जो आप रुजवान बैठे हैं तो मालूम है कोईश का क्या यूगदान एक देश के लिए है। आदू ने इस दिखरा हम है। जब इदली चमचमा रही है। गाउं में इस्कूले हैं, अस्पितार बनगे, तरके आ गई, पानी आ गया। यह कैसे आ गया। कि वाज़ा दुआता तो क्या था है। यह कोईश की जिए नहीं है। आपके यह जिर मातना गांदी होए। सब्सक्राइब होए के आते हैं। इतना बड़ा योगजान कांगा। गांदी जी के साने जी में पड़िक नहरून ने थी। मदन आजाज ने थी। सब लोगों ने मिलके अमिर्गरी ने सभिजान की वक्त में होगे काने वाई। जो उसक्त में जो टेश की एकता फिर्टा जबने के लिए। और जो कुछ विकास हुआ है उसकी बदलत हुआ है। हमें सुनने को मिलता है कि साथ साथ में कौउगेशन क्या किया है। उसके जवाब देने का मिता तार्या है कि वास्तर में कौउगेशन क्या किया है। कहने बड़ा असा मता है पर जो जो जाग बंजान कौउगेशन है वह बोल नहीं सकता। आपको दो मानों कि कि इत्ती महाल नेजा निदराजी। इन्दाजी गांधी जी एक महला होकर कि उन्हाने इस देश का महाल में समान पुरी दुन्या में बढ़ाय था। और पुरे उपादीव का इतियास पुर्वर बनन गया था। बंगादेश कोदे हो गया था। कालिस्तान के बावुती उन्होंने देख की एकता के लिए अपनी जान की परवा नहीं कर दी और उसके बावुदू को नहीं जान जा सकती है, उसके बावुदू को नोने वो कदम अड़ाए, आकिल में उनका शीना च्छद नहीं कर जा गया, तो इस मुन्दी से लिए सही हो नहीं, इस मुन्दी तो भी भून नहीं सकते इस बावुदू, आज भी उनको र्याज करते हैं तो रोगों का अपना मार्शो आती है, लोग भव भू दो रहते हैं, राजिर्गाने माजवाने ताकते हैं, इंद्रा जी जाद्या हुए कि यह उनको पजामनी बनना पड़ा इवा अर्श्ता करता, कि इसमेगा उनको शाशन किया, तो सबको मालूम है कि इसी सदीगी बात कि उसने करें, कि आजी मोबाल पर आप देख रहे हो, कंपिड़ देख रहे हो, किसका सपना चाहिए है, उत्रते लोग समझते नहीं थे, आतो हर आतो मोबाइल के, पहले टेलि हिली में, बंबई में, लंडन में, अमेरिका में, इतन्जा पहिस्ता हो ने राजीफरान का सपना था, इसलिए इस देख पोर कुछ दिया है, कौंट एम कुमेते हों, कौंट र क्रेसे क्या क्या सा उत्रता देख चैना गरे, कि जुम्रह मadasis में 0.182 करश तो उनको वालू पढ़ेगा कि क्या हो गया है उनको को समय जा रहे हैं इस बात करता हूं बहुत बात धन्निवाद धन्निवाद चाहिए अपना सवुर्ण लाडिला अदेश्नो बविश्य अपना सवुर्ण लाडिला अने जैने मणवा जुआ माटे आप चिल्ला केटलाए समय जी रहे हैं बैठा जो येवाज लाडिला नेता राहूल जी कॉंग्रेस ना वरिष्य नेता परम आदाणिय एमद भाई पटेल राजस्तान ना पूर्व मुख्य मंत्री गुजरात ना प्रभारी आदाणिय अशोग गेलोज जी विदान सभा मा कॉंग्रेस पक्षना नेता आदाणिय मुरब्वी मोंसी भई राठवा अर्जुन भाई सिंदाज भाई शक्ती भाई तुशार भाई अर्षवर्दन भाई मंचस्त सो वागिवानों ना आप मारा वडिलो माताओ बैनों नियों आन दोस्तो मारे थोड़ी कई वाद करवी छे आ भारती जन्ता पार्टी वाड़ा तमारी पाते आउशे मगर ना सुपाड़ से जात जात नी बात बात नी वादों करशे आ देश ना वड़ा प्रदाल अमना आउता नोता गुजरात मा छेला वरस्त मा पड़ी एक महिना दी एमना आटा गुजरात मा खूप वधी गया से अनि इतला माटे वधी गया से के एमनो हाड न ब्लड प्रेशर वधी गया हुँचे एमने एम लागी रहुचे क्या गुजरात मी प्रजा आव वक्ते पताना विचारों बदली अने भारती जंदा पाटी न जाकारों आपशे ले पोते तो आवेचे पड केंद्रना मंत्रियों राजनात्सी सुष्मा स्वराज सौरक्षर मंत्री अरूर जेटली रवी शंकरजी मुख्यमंत्री उत्तरपदेशना योगी आधिकनासी शिर्वराजसी चौहार पसुंग्रा राजे सिंदिया बजाने मोगल मोगल करेश अना अपड़ाई गईकाले एक लीस्त बार आयो पड़ अवे गम्मेटला नेताओ गुजरात मा आवे एमुक कई वड़वान नती ये वात नकीछे निर्वेवात्षे उत्तों आपनी वच्चे आलोचुआ बाण्डवी मा यारे खास तमने अभिरन्न नाप्पा माटे क्या आपे बाई आनन ने आयाती विदार्स तवामा जीताड़ी ने मोगलो अने एना माटे हूं तमने रदे थी खुर्टू अभिरन्न नाप्पूसूर अब आर्दी जंदा पार्टी अंदर अंदर इटलाख बक्तार खेस्तार चाले चे पहला मुख्य商न्तर मादी यागा आननि बैन ने लईया आगा क्छी कही राज बराबर चालिव नहीं बराबर चालिव नहीं येटलि Tubay आनन दी बैन ने बोई ये फूच्छ्यों के शुव मुश्केली छे तो आनन दी बैन के कँआधिकारियों साबढ़ता न थी जिल्ला कालू का पंचायत मा बार्गी जंदा पार्टी नी भूड़े हाले हार थाई आननों दी बैन ने पूछू कि केट्स अमे आरी गया तो क्या हमें एटला माटे हारी गया कि बाजबना कार्य करो कॉंट्राक्टर बनी गया अची ये इंटना माटे हारी गया आछी है आनन्दी बेनने काड़ी वीजेई भाई रूपाणी ने लगया व्या वीजेई भाई रूपाणी रोबोर्ट अने रबर स्टेप जेतलों रिमोर्ट चलावे अमीद भैशा आम तो अमीद भैशा ने गलगलिया थाई छे इनला माटे वदारे दोड़न दोड़ करी रहाज अमीद भैशा प्रेस कॉनफरेंस में एप कहता हाता क्या वकत नी चूटनी ओभी सी याने नर्वदाना मुद्दे लड़ा से एक बाजू भारती जंटा पार्टी वाणा जाती वाद करता होए कोम वाख करता होए अंदर अंदर लड़ाव का होए जगड़ावानू काम करता होए अने तेम छता है ओभी सी याने बीजी बदी वातों करीने लोकोंने गुम्रा करवानू प्रहत्म करेश नर्वदाने लागे वड़के जे त्यांसुदी अ नर्वदानू पाणी आखा कुज़ातना बधाए खेदरों मा पहुची वड़ी शके होँचे 9 लाग हेप्टर मा आ पाणी आपी शकाएंचे आजे 22 वरसना साशक पची पड फक्त 2 लाग हेप्टर जेतलू पाणी आपणा खेड़ूतोंने मलेश बाकी नू पाणी कादो उद्योगपतियोंने आपपामा आवेशे और कादो धरियामा वही जाएशे आ क्यवा प्रकारनी सरकार चलावेशे जुदाज़ा मुद्दावाव राहुल जी आवेडले अमना पेटमा तेल ग्रेडाए अने राहुल जी माटे काईन के बोलवानी वातों कर्या करे आ खरी अकिकत तो एचे के सरकार तमारी चे वईवट तमारों चे गुजरात मी प्रजाना प्राण प्रस्णों चे बेरोदगारी नो प्रस्णों चे खेड़ूतों नो प्रस्णों चे लोको न पाक विमा न प्रस्ण चे विजरी न प्रस्ण चे व्यापारियों न प्रस्ण चे जीएसी न प्रस्ण चे आ बदा प्रस्ण नो उकेल लाओ ए तरब तमारे लेव जोईए भार्दी जंदा पार्टी बगवाई गेई छे डरी गेई छे अने गबड़ाई गेई छे पड़ खासकरी ने हुँ आप सोंगे विनंती करवा आवल चुँ आईया क्या आप तो चौकत पड़े आनंद भाई ने रिजड विजयी बनावी ने मोकर सोज पर साथे साथे आनव पहुत आखा गुजरात मा सारी रिते फेलाए ये माटे नो प्रहेत में करशो आपना दर्शन तया धन्य तयो आप सो उनों आपार धन्यवाद जैही जैजे गर्ली अब आप लोगों की पतिक्सा समापत हुई और आप जुआओ की दिलों की धर्काद मानने श्री राउल गंदी जी पुबाजयक ए आइड सी जी आप लोगे जीजिवा जोगी जोगी आट जी आशोक एनोट जी बरत सिंग सुलंकी जी एमद पतेल जी मोहन सिंग राठवा जी अर्जुन मुडवाडिया जी सिधात पतेल जी शक्ति सिंग गोहिल जी तुशार चोधरी जी हश्वदन सबकाल जी अनंद चोधरी जी कॉंग्रेस पार्टी के सेवा दल NSUI Youth Congress महिला Congress के हमारे सब कारे करता भाईयों और बहनों प्रेस के हमारे मित्रों आप सबका यहां दिल से बहुत-बहुत स्वागत आप काफी समय से यहां बैठे हैं मेरा प्रोग्राम ठोड़ा लेट चल रहा है आपको कश्ट हुआ रुखना पड़ा इसके लिए मैं आप से माफी मांगा चाता हूँ मेरा हर प्रदेश में दोरा होता है चुनाओ के समय होता है चुनाओ के बाद में होता है मगर पहली बार गुजरात में मुझे एक नई चीज़ दिखाई दे रही है पहली बार गुजरात के समाज का हर कपका गुस्से में है अंदुलन कर रहा है गुजरात में आज चाहे हो किसान हो मजदूर हो आदिवासी हो गलित हो ओबिसी हो पाटिदार हो कोई भी हो मैनॉरिटी का हो कोई भी यहां पे खुश नहीं है सिरुफ गुजरात के पाँच दस सबसे बड़े उद्योगपती खुश हो उनका कोई अंदुलन नहीं चल रहा है उनके दिल में कोई धर्व नहीं है वो बहुत खुश हो बाइस साल से नरेत्र मोदी जी ने यहां पे गुजरात मॉडल चलाया है उन्होंने आप से कहा था कि आप उनको अपना पानी अपनी बिजली और अपनी जमीन दो और वो आपको फिकास रोजगार स्कूल और कॉलिज हस्पतार और प्रगती देंगे बाइस साल के लिए उनोंने आप से आपकी जमीन ली बिच्छी ली पाली लिया उन पांच्दस सुध्यों पत्यों को दिये नैनो फैक्ट्री का उधारण लेता हो किसान रो रहा था तबाह हुआ था उसको कर्जे की जरूरत थी आदिवासी लोगों को पैसे की जरूरत थी नरेंद्र मोदी जी ने तेइस तेटीस हजार करोर रुपे ताटा कंपनी को नैनो बनाने की ने दिया तेटीस हजार करोर रुपे से गुजरात के हर किसान का करजमाग किया जा सकता है मगर वो पैसा आदिवासीों को नहीं दिया गुजरात के किसानों को नहीं दिया मज़़ूरों को नहीं दिया वो पैसा एक कमपनी को दिया नैनो उसी कमपनी को नरेद मौधी जी ने वहाँ आपकी जमीन चीन कर दी पानी दिया विजली दी कहा था लाखों लोगों को मैं रोज़दार दूँगा 23,000 करों रुपए दिये सुरी 33,000 करों रुपए दिये नोक्री नहीं लगी तीन दौरे लगें मेरे गुजराश में हजारों किलोमेटर चला हूँ सड़क पे मुझे एक नैनो गारी आज सब नहीं दिखाई दिये आपसे जो लेना था ले लिया मगर जो आपको देना था वो बाइस साल के लिए नहीं दिया मेरे पास आक्रे हैं मैं हवा में बात नहीं करता हूँ जूते वाइदे नहीं करता हूँ तो आक्रे मैं आपको सुना देता हूँ नरेंद्र बोधी जी ने वन बंदू योजना में गुजरात के आदिवार्शियों को दो हसार साथ में वाइदा किया था कि वो आपको 15,000 करोड रुपय देंगी दो हसार साथ में नहीं दिया उसके बाँ बारा में पिर से कहा कि ठीक है दो हसार साथ में नहीं दे पाया अब मैं आपको 40,000 करोड रुपया दूँंगा मतलब 2007 और 2012 में नरेंडर मोधी जी ने गुजरात के आधिवासियों को वाइदा किया कि वो आपको 55,000 करोर रुपे देंगे मैं आपसे सवाल पूछना चाहता हूँ आपको ये 55,000 करोर रुपे मिला मोधी जी ने कहा था लिस्टे बेरे कास मेरे पास लिस्ट है देखिए मोधी जी के शब्दों की लिस्ट है उन्होंने कहा था पाँच लाख आधिवासियों को मैं नोकरी दूँगा मिल गई आपको नोकरी सब को हर आधिवासी को मैं घर दूँगा मिल गई आपको घर हर आदिवासी युवा को अच्छी शिक्षा दूँगा मिल गई आपको शिक्षा सब को स्वास्त सब को पानी हर आदिवासी किसान को सिचाई का बाइदा किया था और मैं आप से पूछना चाहता हूँ 33,000 क्रोर रुपे नैनों को सिर्ब एग कंपणी को दिए आपको वाइदा किया था 55,000 रुपे दे पडपं 2000 प्रो रुपे देने का शिक्षा का वाइदा रोजगार का वाइदा नोक्री का वाइदा स्वास का वाइदा सिचाहि का वाइदा इन में से एख पूरा हुआ है एक आदिवासी योगा कह सकता है कि नरेंद्र मोधी जी ने आदिवासीों का भणा किया नहीं कह सकता है दिल्ली में कॉंग्रेस की सरकार कानू लाए ट्राइबल बिल आपका जल्ब आपका जंगल और आपकी जमीन की रक्षा कानू कानून में लिखा था कि जो भी जंगल में उगता है वो आदिवासीों का है और उसका फाइदा आदिवासीों को मिलना चाहिए कानून में ये भी लिखा था कि आदिवासीों को उनकी जमीन वापिस दी जानी चाहिए मगर इस कानून को नरेंदर मोधी जी ने गुजरात में लागू नहीं किया हम पैसा कानून लाए उस कानून में लिखा था कि आदिवासीों का विकास का काम आदिवासी करें विकास का जो भी काम हो आदिवासी पंचायते करें वो भी कानून लोउन लागू नहीं किया सक्चा ही यह है कि वो आपको शक्ती नहीं देना चाहते है वो आपको मजबूत नहीं बनाना चाहते है गुजराथ के स्कूल और गुजराथ के कॉलिज और यूनिवर्सिटीज को प्राइबेटाइज कर दिया शायद गुजराथ ऐसा प्रदेश एंदुस्तान में जिसमें 90 प्रतिशत 90 प्रतिशत कॉलिज और यूनिवर्सिटी उद्योग पतियों के हाथ में है आदिवासी युवा कॉलिज में जाना चाहता है तो कम से कम पाँच-दस लाग रुपए देने पड़ते हैं अमीर लोग पाँच-दस लाग रुपए असानी से दे सकते हैं वगर आदिवासी, खिसान, मजदूर पाँच-दस लाग रुपए शिक्षा के लिए नहीं दे सकते हैं नतीजा होता है कि जिनके पास पैसा है उनके बच्चे कॉलेज जाते हैं और जिनके पास पैसा नहीं है वो कॉलेज नहीं जा सकते हैं मोदी जी का विजन है कि पूरा का पूरा फाइदा पांच-दस दियोग पतियों को हो और आदिवासी युवा मजदूरी करें, कॉलेज ना जाएं, शिक्षा ना पाएं और अगर उनके माता-पिता बिमार हो, दिल की बिमारी हो, कैंसर हो इलाज कराने के भी उन पांच-दस दियोग पतियों के लिए उन का पैसा जाएं ये हैं गुजरात मॉडल आदिवासीों से शक्ति चीनने का, किसानों से शक्ति चीनने का, गरिब लोगों से शक्ति चीनने का और पांच-दस दियोग पतियों को देने का मॉडल रोज़गार की बात करते हैं पूरे हिंदुस्तान में मेकिन इंडिया का नारा चला दिया मैं आगको एक आपड़ा देना चाहता हूँ जो भी हिंदुस्तान में आज लिखता है चाहिए वो मोबाइल टेलेफोन हो शर्ट हो, पैंट हो कैमरा हो सब के पीछे मेड इन चाइन लिखा होता है आपने कभी कैमरा के पीछे, फोन के पीछे मेड इन गुजरात लिखा हूँ देखा है कभी देखा आपने, मेड इन गुजरात, मेड इन इंडिया नहीं देखा है मुकाबला हमारा चाहिना के साथ है अगर हम चाहते हैं कि आने वाले कल में आदिवासी युवाओं को किसान के बच्चों, बेटों को मजदूर के बेटों को, बेटियों को रोज़गार मिले तो हमें चीन से, चाइना से कॉम्पटिशन मुकाबला करना पड़ेगा और कोई रास्ता ही नहीं है सीदी सी बात है या रोज़गार वहां जाएगा या फिर यहां आएगा दोनों जगें नहीं जा जकता है और मैं आपको आकरा देटा हूँ तिन साल से डरेन रमोदीजी सरकार में में किनिटिया का नाला लगाया चौपिस गंटे में चाइना में पचास हजार युवाओं को रोज़गार मिलता है हर चौपिस गंटे चीन में पचास हजार नई युवाओं को रोज़गार मिलता है अबादी एक जैसी है हिंदुस्तान और चीन के अबादी एक जैसी है 24 गंटे में चीन में 50,000 युवाओं को रोजगा और नरेंवर मौदीजी के हिंदुस्तान में 24 गंटे में 450 युवाओं को बूरे हिंदुस्तान में रोजगा रिता है यह मेकिन इंडिया भी सच्चाई आप अपना पैसा दो आप अपनी जमीन दो आप अपनी बिचली दो, आप अपना पानी दो और आप सरकार से सिर्फ दोतीन चीज़ मांते हो शिक्षा, स्वास और रोजगा गुजराद की जनका कमजोर नहीं है आपको मदद की जरूरत नहीं है आप सिर्फ अपना हथ मांते हो सरकार से रोजगार, शिक्षा और स्वास और आपको जवाब मिलता है गुजराद को छोड़ो पूरे हिंडुस्तान में सिर्फ चार सो पचास युवाओं को 24 गंटे में रोजगार मिलता है मतलब ये जो लोग सामने बैखे हैं तकरीबं चार सो लोग पूरे हिंडुस्तान में 24 गंटे में सिर्फ इतने युवाओं को रोजगार मिलता है ये हैं मेकर इंडिया की सच्चाई और इस रोजगार के लिए चार सो पचास लोगों के रोजगार के लिए आपकी जमीन जाती है आप अपने बिजली देते हो आप अपना पानी देते हो और वापस आपको कुछ नहीं मिलता नैनो मॉडल खुकला बार से चमकता हुआ अंदर से खुकला शक्ती नेताओं के पास नहीं होती है शक्ती आपकी है गुजरात की जनता की है गुजरात की किसान की है मजदूर की है युवाओ की है चोटे दुगांदा की आठ नुवबर पिछले साल नरेग्न मोजी जी कहते है पांच सो रुपे और हजार रुपे का नोट बारा बजे रात को मैं रद्द कर रहा हूँ खत्म कर रहा हूं इसको पता ने क्या कारण था चोटा दुकांदा किसान मजदूर चोटा ग्यापारी ये सब कैश में काम करते हैं नरेग्न मोजी जी एक बात नहीं समझ पाए पूरा का पूरा कैश काला धन नहीं होता है और पूरा का पूरा काला धन कैश में नहीं होता है हिंदूस्तान की जनका जिनको दो तीन महीने के लिए लाइन में खड़ा किया गया वो चोट नहीं है वो इमानदार लोग है और उन्होंने कोई चोटी नहीं की थी और जो सच्ची चोट थे जिनके पास काला धन था उनके बारे में नरेंडर मोदी जी ने कहा था कि पूरा पैसा वापस नहीं आएगा 15 لاکھ کرोर रुपई में से 2-3-4 لاکھ کرोर रुपई वापस नहीं आएंगे और वो पैसा हम गरीबों को देंगे आपको मिले आपशा एक रुपईय बिला आपको हुआ کیा हिंदुस्टान के सब चोरों ने नोट बती के माधियम से अपना पूरा काला धन सफेर में बनल दिया मतलब उनका चोरी का पैसा काला धन नरेंद्र मौदी जी ने उनके लिए साथ कर दिया नुकसान किसका हुआ किसान का जो कैश में अपना भीज करीकता है मजदूर का जिसको कैश में पैसा दिया जाता है चोटे दुकानदार का जो कैश में काम करता है मगर नरे नमोदी वहाँ नहीं रुके नोट बंदी के बाद कहते है अब मैं जी एस्ट लागू करूँगा हमने उनसे कहा देखिए कॉंग्रेस पार्टी की सोच है जी एस्टी और जी एस्टी का मतलब एक टैक्स और सिरफ अठारा परसेंट से ज़्यादा से कम टैक्स आप जी एस्टी लागू करना चाहते हो एक टैक्स हो और अठारा परसेंट से ज़्यादा टैक्स ना हो क्योंकि अंत में टैक्स गरीब जनता देती है अंत में टैक्स का पोच किसान पर मजदूर पर छोटे दुकानदार पर पड़ता है 18% से ज़्यादा टैक्स मत लगाई है हमने अपने लोग बेजे अरुण जेटली जी के पास और हमने ये भी कहा अगर आप GST लागू करोगे आस्ते से करिए प्यार से करिए टेस्ट करके कीजिए तीन चार महिले में कीजिए अगर कोई कमिया है पता लग जाएंगी अर्थ व्यवस्ता को जट्का नहीं पड़ेगा नरेन्व मोदी जी और अरुन जेटी जी का जवाब आया बारा बजे रात को हम GST लागू करेंगे पांच अलग-अलग टैक्स होंगे कहां आप अठारा परसंट के बाद करते हों हम अठाइस परसंट टैक्स लगाएंगे और उन्होंने टैक्स GST लागू कर दी ये GST नहीं है ये गंपर सिंग टैक्स है ये जंता से चोटे दुगांदारों से किसानों से मज़़ूरों से पैसे चीनने का तरीका है जैसे गंपर सिंग लोगों को दराता था और उनसे पैसा चीनता था उसी प्रकार गंपर सिंग टैक्स लोगों को दराकर उनसे पैसे चीनने का तरीका है और मैं आपको ये भी बता देता हूँ ये पैसा आपके पास नहीं आने वाला है ये पैसा फिर से डाइरेक्ट कैश क्रांसफर हिंदुस्तान के सबसे आमीर पांच, दस, पंद्रा हो जी ओपतियों के जे में जागा सीथा और आप देखते रह जाओगे जैसे मोदी जी ने आप से कहा पंद्रा लाग रुपे मिलेगा मैं आपको जीदा बता लेता हूँ पिछले एक साल में नरेंगर मोदी जी ने एक लाग तीस हजार करोर रुपे हिंदुस्तान के सबसे अमीर पंद्रा उडियो और पतियों का मात किया है आने वाले समय में छे लाग परोर लुपे और उनके मात होने वाले है ये पैसा आपके हाथ नहीं आएगा ये पैसा उनके हाथ में जाएगा आपका बहला नहीं होने वाला है गुजराद को शिक्षा की जरूरत है स्वास्त की जरूरत है और रोजगार की जरूरत है ये हैं सबसे बड़े मुद्द और इन तीन पर बीजेपी की सरकार बाईस साल में बिलकुल फेल हुई है शिक्षा स्वास्त पूरे के पूरे सिस्टम दो प्राइवेटाइज करने से नहीं मिलती है अभी आपने बोला कि कॉंग्रेस पार्टी ने स्कूल यूनिवर्सिटी खोली सरकारी कॉलिच सरकारी यूनिवर्सिटी सरकारी स्कूल अगर उद्योग पतियों को फाइदा नहीं होता है चाहे वो शिक्षा हो, स्वास हो, कुछ भी हो अगर उनको फाइदा नहीं होता है तो नरेंद्र मोदी जी बीजेती नहीं करती सीड़ी बार ये लोट जी ने कहा कि गुजराब में अंडर करंट है 440 वोल्ट का अंडर करंट है मामूली अंडर करंट नहीं है और ये जटका बीजेती को लगने वाला है और जबर्दर जटका लगे रहा हमें च्याजी ने स्वेर कह दिया है कि सुनामी आने वाली है और आएगी यहां पे सुनामी अच्छी गासी सुनामी आएगी मगर जब कॉंग्रेस पार्टी की सरकार यहां बनेगी तो सुनामी को हम विकास में बदल देंगे आपका जो पानी है नर्मदा का पानी आपकी जो जमीन है आपकी बिज्ट्री जो है वो आपको मिलेगी मैं खुकले वाइदे नहीं करता हूँ मैंने पंद्रा लाग रुपे का वाइदा नहीं किया जो आपके दिल के अंदर दंद है उस पर सरकार चलेगी उसको ठीक करने के लिए सरकार चलेगी आपकी जिन्दगी को बेतर करने के लिए सरकार चलेगी बाइस साल से आपने जुमले सुने हैं खुकले वाइदे सुने हैं तीस लाग युवा बेरोजगार हैं चोबिस घंटे में पूरे हिंदुस्तान में चारसो पचास युवाओं को रोजगार मिलता है यह सच्चाई इस सच्चाई को बदलना है मैं बोग दिन देखना चाहता हूँ जब गुजार के युवा सेलफी ने और कैमरा पे लिखता हो मेड इन इंडिया, मेड इन गुजरा और वो देन हम ला सकते है और अगर चाईना पचास हदार युवाओं को 24 घंटे में रोजगार दे सकता है तो यह देश और यह बरदेश सतर हदार युवाओं को 24 रत्य में रोज़गार दे सकता है मगर ध्यान सही जगे होना चाहिए अगर ध्यान सही जगे नहीं होगा तो ये काम कभी नहीं हो चकता है और BJP का ध्यान सही जगे नहीं है ये चीज़े मैं आपसे कहना चाहता था रात का समय है आप दूर दूर से आए प्यार से आपने मेरी बात सुनी मैं आपका फिर से दिल से बहुत-बहुत धन्यवाद करना चाहता हूँ और जो महिदाएं आई हैं आपका भी मैं दिल से बहुत-बहुत धन्यवाद करना चाहता हूँ धन्यवाद, नमस्कार, जैहिद गिस रखना बगर जी तब गभलो एके एक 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 ए ए गल वड जानी ... Congress, Congress, Congress You are Ruzga Kherut